Hi friends, welcome to Gyanear. दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं, दो महीने का, तीन महीने का, छः महीने, एक साल तक का बच्चा है या एक साल से ऊपर का बच्चा है, तो आपको कुछ दवाइयाँ आपके घर में होना ज़रूरी है, जो कि आपको मैं डिटेल में बताऊंगा कि उनका क्या यूज़ होगा और आप उनको इस्तेमाल कैसे किया जाएगा। तो देखते रहिए। दोस्तों, छोटे छोटे बच्चे होते हैं, कब उनको क्या हो जाए कुछ पता चलता नहीं है। तो मैक्सिमम प्रॉब्लम क्या आती है, उनको कई बार बुखार आ जाता है। तो आपको नॉर्मल सा एक पैरासीटामोल का सिरप तो घर पे रखना ही चाहिए। पैरासीटामोल का सिरप हो, ड्रॉप हो, ये होना ही चाहिए। मेरे मैं कंपनी को प्रमोट नहीं करता हूँ ये वाली, बट आपके पास एक पैरासीटामोल सिरप होना चाहिए। आप चाहो तो कालपोल ले सकते हैं या कोई सा भी ले सकते हैं या आइबुजेसिक ले सकते हैं, हाँ, जिसके अंदर आइबुप्रोफेन होता है और पैरासीटामोल हो सकते हैं। तो पैरासीटामोल का सिरप ज़रूर रखें घर पे। अगर बच्चा थोड़ा बहुत बुखार आ जाता है तो आप उसको दे सकते हैं। बुखार के अलावा जो सिरप है पैरासीटामोल का, वो दर्द तकलीफ में भी आराम देता है। कई बार बच्चे की पसलियाँ दर्द करती हैं, हाथ पैरों की मसल्स दर्द करती हैं, छोटे छोटे बच्चे होते हैं कान दर्द करते हैं, तो उन सब में इसके आराम मिल जाता है, तो बच्चे को तकलीफ कम हो जाती है। लेकिन यहाँ पर हमेशा एक चीज़ याद रखो कि बच्चे जो होते हैं, अगर उनको पैरासीटामोल का सिरप पिलाने के बाद भी आराम नहीं मिल रहा तो फिर आपको डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा, ठीक है। कोई ना कोई दूसरा कॉम्प्लिकेशन हो सकता है, ठीक है। दूसरे नंबर पे आता है अपना gripe water, ठीक है। ये gripe water किसी भी कंपनी का हो सकता है। यहाँ पे मेरे पास दो हैं, ये सिनकॉम का है और ये बोनिसन है, मेरे बच्चे की हालांकि। तो जो सा अच्छा लगता है उसको पिला देते हैं। तो gripe water ज़रूर रखें, क्योंकि छः महीने के बाद उसको gripe water देना है। छः महीने से पहले नहीं देना, बाद में देना। जब उसके मसूड़े बनते हैं तब थोड़ा सा उसको क्या इंडाइजेशन की प्रॉब्लम आती है, तो gripe water ज़रूर रखें, उससे उसका पेट ठीक रहेगा, ठीक है। तो ये gripe water भी आप दे सकते हैं, सुबह दोपहर शाम, तीन बार दे सकते हैं दिन में, बच्चे के लिए अच्छा रहता है, ठीक है। उसके अलावा हाँ, ये है कॉलिकॉइड सिरप। अब ये कॉलिकॉइड ले सकते हैं, कोई दूसरा भी ले सकते हो, ये ज़रूर रखें घर में। इसके अंदर क्या होता है, डेलोल होता है, फेनालोल होता है और साइमेथिकोन होता है। हालांकि ये जो है gripe water की तरह ही वर्क करेगा, बट gripe water क्या अपन डेली लाइफ में, डेली रूटीन में देते हैं तो उसको प्रॉब्लम नहीं आती। लेकिन कई बार बच्चे को पेट ख़राब हो जाता है, गैस वगैरह बनती है, पेट फूलने लगता है, कब्ज़ वगैरह होती है, तब यही काम आएगा, ठीक है। तो आप चाहो तो इसको भी रख सकते हैं। डेलोल, फेनोलॉल, साइमेथिकोन का सिरप, ये एक एंजाइम है जो कि बच्चे को डाइजेशन में मदद करता है। इसको भी सुबह शाम दे सकते हैं बच्चे के लिए, ठीक है। छोटा बच्चा है, छः महीने का है, तो उसको आप दो दो एम एल दे सकते हैं, तीन तीन एम एल दे सकते हैं। बच्चा बड़ा है, साल भर का, तो उसको आप पाँच एम एल दे सकते हैं। तो डेलोल, फेनोलॉल ये ज़रूर रखें घर पे। उसके अलावा आती बात ये अल्बेंडाजोल। अल्बेंडाजोल किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, आ, ये ज़रूर रखना चाहिए। अल्बेंडाजोल क्या होता है, छोटे छोटे बच्चे होते हैं, दूध पीते हैं, और चाहे वो एक साल का बच्चा हो, वो भी चॉकलेट्स वगैरह खाते हैं, तो उनकी डिवॉर्मिंग कराना बहुत ज़रूरी है।
तो अल्बेंडाजोल का सिरप भी रखा जा सकता है। बड़ा बच्चा साल भर का, उसको आधा पिला दो इकट्ठा और फिर आधा दूसरे बार में पिला दो दो तीन दिन बाद, ठीक है, इकट्ठा नहीं पिलाना। तो ये भी दिया जा सकता है। छोटा बच्चा है तो उसको पाँच एम एल आप पिला सकते हैं, छः महीने के ऊपर का बच्चा है तो उससे क्या होगा, उसके पेट में कीड़े वगैरह पड़ रहे हैं हाँ तो वो ठीक हो जाते हैं, ठीक है। तो अल्बेंडाजोल भी चाहो तो रख सकते हैं। उसके बाद आता है भाई जाइम जाइलोमेटाजोलिन का नेज़ल क्लियर ड्रॉप, या सलाइन नेज़ल भी ले सकते हैं, सलाइन नेज़ल भी ले सकते हैं या जाइलोमेटाजोलिन ले सकते हैं। क्या होता है, छोटे बच्चे जो होते हैं मतलब कि उनकी क्या नाक ठहर जाती है कई बार, तो छोटे बच्चे होते हैं उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, तो नाक में इसको डाला जा सकता है एक एक बूंद। कोशिश करें सलाइन नेज़ल लें, सिंपल वाला, वो ज़्यादा बेहतर रहता है, इससे बच्चे को इरिटेशन नहीं होता है। बड़ों के लिए ये एट्रो ऑट्रिविन का आता है, वो रख सकते हैं। तो ये एक दो बूंद डाल दें बच्चे के नाक में तो उसका नाक क्लियर हो जाता है, उसको सांस लेने में तकलीफ नहीं होती है। उसके अलावा चाहें तो आ, ये जेल रख सकते हैं अपने पास। ये जेल है आ, मोसीवा का, मोसीवा नाम से ब्रांड है इसका। इसमें है क्या बेसिकली कॉलिन सैलिसाइलेट और लिग्नोकाइन का जेल है। ये होना बहुत ज़रूरी है। अब इसकी ज़रूरत नॉर्मली तो पड़ेगी नहीं आपको, लेकिन क्योंकि छोटे बच्चे होते हैं, मुंह में कुछ भी कुछ भी चबाते हैं, आ, कुछ भी उठा के मुंह में रख लेते हैं, तो उनके मुंह में कई बार क्या होता है कि कट लग जाता है या इंजरी हो जाती है छोटी सी। तो हमेशा कोशिश करो कि बच्चों को बहुत केयरफुली रखें, ऐसे छोड़े ना। बट फिर भी अगर लग जाता है छोटा मोटा घाव तो यही जेल काम आएगा। जस्ट नॉर्मली आप अपने छालों में भी लगा सकते हैं, छोटे बच्चे के मुंह में भी लगा सकते हैं। अगर कोई कट वगैरह लग गया होगा मुंह में तो हल्का सा ब्लड वगैरह आ जाए तो, तो ये आ, जो है क्या है, कॉलिन सैलिसाइलेट लिग्नोकाइन का जेल है, तो इससे दर्द कम होगा और हील होने लगेगा। तो ये भी रख सकते हैं मोसीवल जेल। उसके अलावा रख सकते हैं दोस्तों एक ear drop, neomycin, beclomethasone, clotrimazole और लिग्नोकाइन का कॉम्बिनेशन वाला कोई भी ईयर ड्रॉप रख सकते हैं घर में। छोटे छोटे बच्चे होते हैं, सर्दी का माहौल आता है, ठंडा हवा चलती है तो उनके कान दर्द होते हैं, तो कान में एक दो बूंद डाला जा सकता है। और जितनी भी दवाइयाँ मैंने आपको बताई हैं इनसे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं। कहने को साइड इफ़ेक्ट तो हर दवा का है, लेकिन ये नॉर्मली साइड इफ़ेक्ट नहीं देती हैं। लिमिट में यूज़ किया जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ कि हर एक दवा लेने से पहले डॉक्टर की सलाह लेने में कोई बुराई नहीं है, ठीक है। तो ये तो हो गई नॉर्मल सी दवाइयाँ जो कि आप घर में रख सकते हैं। छोटा बच्चा कान में दर्द हो रहा है, ड्रॉप डालो, मुंह में कट लग गया तो जेल लगा दो, बुखार आ रहा है पैरासीटामोल पिलाओ, पेट खराब हो रहा है, पेट फूल रहा है तो फेनालॉल, डिलॉल, साइमेथोकोन का सिरप पिला दो। उसके अलावा नॉर्मली पेट खराब हो रहा है, छः महीने के बाद दर्द दांत वगैरह आ रहे हैं तो gripe water पिला सकते हैं। उसके अलावा ओ आर एस रखना आपको घर में, ओ आर एस तो बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो ओ आर एस पिलाया जा सकता है, जिंक की टैबलेट, जिंक सिरप रखा जा सकता है।
तो यही सब है। उसके अलावा बहुत सी और चीज़ें आती हैं, चाहे तो थर्मामीटर रख सकते हैं। थर्मामीटर के लिए इंटरेस्टिंग बात ये बताऊँ कि कभी भी मुंह में चेक ना करें छोटे बच्चे के। छोटे बच्चे के मुंह में थर्मामीटर कभी भी ना लगाएं, क्योंकि आपको पता चलेगा नहीं कि मरकरी वाला है या नॉर्मल डिजिटल है। फिर भी हैबिट डालें कि उसके यहाँ पे आर्म के इधर लगाएं, तो वहाँ से बॉडी का टेम्परेचर आप ले सकते हैं। ठीक है, तो ये एक छोटा सा वीडियो था जो कि आपके काम आएगा। छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए बहुत अच्छा रहता है। आप इन सब चीज़ों को घर में ज़रूर रखें। और एक क्यूरियोसिटी रहती है छोटे माता पिता की कि भाई दवाई कैसे पिलाएं, तो दवाई का ये है कि आप सिरिंज रख लो दस एम एल की, कुछ नहीं करना, दस एम एल का एक सिरिंज रखो, निडल को अलग करो, सिरिंज में ही भरो, आप काउंट करके भर सकते हैं कितना एम एल लेना, वो बच्चे के मुंह में आप डाल सकते हैं धीरे धीरे करके। तो सिरिंज से बेस्ट रहता है। ठीक है, सिरिंज भी रख लो साथ में, अपना एक डिब्बा बनाओ, ये सब दवाइयों को रखो और सिरिंज रख दो। दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको कोई भी स्टेरॉइडल ड्रग नहीं बताया, बीटामेथासोन नहीं बताया, और अपना जो एंटीबायोटिक्स नहीं बताए हैं, एंटी एमोबिक ड्रग्स नहीं बताए हैं, क्योंकि ये नॉर्मल से एक आम आदमी के लिए दवाइयाँ बताई हैं जो कि इस्तेमाल कर सकते हैं घर में। ठीक है, उनके लिए अलग से वीडियो बनाएंगे। तो I hope आप समझ गए होंगे। समझ में आया तो वीडियो को लाइक करें, नए हमारे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही वीडियो आपको समय समय पर मिलते रहेंगे जो कि आपके काम आ सकते हैं। तो आप देख रहे थे Gyanear the medical channel, मैं हूं शिवम। तो मैं मिलता हूं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।